नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 1 July 2022 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। दो इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे, दोनों The Hindu के। एक टेक्स्ट कंटेक्स्ट का है, Rupee की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में लगातार कम हो रही है, क्यों, क्या रिपरकशंस। काफ़ी बड़ा ये आर्टिकल है, बेसिक्स के साथ डिस्कस करेंगे। ये दूसरे नंबर पे है। पहले नंबर पे जो आर्टिकल है वो मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट्स से संबंधित हैं, तो इसमें नए नए टर्म्स आपको जानने को मिलेंगी, जैसे सरोगेट Advertisement, बेट Advertisement, कैसे जो एडवर्टाइजर है वो कंज्यूमर्स को फंसाते हैं और क्या Guidelines अभी जारी हुई हैं। ये क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। Explain the reasons behind recently witnessed rupee slide. Rupee की वैल्यू जो डॉलर के मुकाबले में कम हुई है ना, इसके पीछे क्या रीजंस रिस्पॉन्सिबल हैं और आरबीआई के पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं Rupee की वैल्यू को स्टेबलाइज करने के लिए। डिस्कस आपको करना है 250 वर्ड्स में। इससे पहले कि आज की Discussion हम स्टार्ट करें, Ethics का एग्जाम्पल टीएन सेशन के बारे में है, इनका इस्तेमाल आप कर सकते हो। देखो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त ये ब्यूरोक्रेट थे। ये नाइन्टीज में ना 1990 से लेकर 1996 के बीच में चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने और उस दौरान इन्होंने काम जो किया ना, इलेक्शन कमीशन को इतना मजबूत बनाया। इनके बारे में कहा जाता है कि इलेक्शन कमीशन को आपको एनालाइज करना हो ना आज के समय में, तो आप ऐसे एनालाइज करोगे, election commission before TN Seshan और election commission after TN Seshan. मतलब इनसे पहले तो ना इलेक्शन कमीशन को कोई ज्यादा सीरियस लेता ही नहीं था, लेकिन इन्होंने ना वास्तव में इलेक्शन कमीशन की पावर्स को एसर्ट किया। जैसे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है, उसको तो पहले बस एक मोरल डॉक्यूमेंट माना जाता था कि मान लिया तो मान लिया, नहीं माना तो नहीं माना, लेकिन ना इन्होंने मॉरल कोड ऑफ कंडक्ट को स्ट्रिक्टली इन्फोर्स करवाया। स्ट्रिक्टली मतलब ज्यादा ही स्ट्रिक्टली, थोड़ा सा भी डेविएशन ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते थे। पॉलिटिशियंस इनसे बहुत नफरत करते थे। मतलब अब देखो पॉलिटिशियंस को रोकोगे आप कि वोटर्स को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, आप धर्म के नाम पे वोट नहीं मांग सकते, तो जाहिर तौर पर पॉलिटिशियंस इनसे चिढ़ेंगे ना। तो एक बार तो इन्होंने ना उस समय यूनियन मिनिस्टर थे सीताराम केसरी और कल्पनाथ राय, ये वोटर्स को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे थे, उनको भी धमका दिया था यूनियन मिनिस्टर्स को। तो उस समय प्राइम मिनिस्टर थे पीवी नरसिम्हा राव, इन्होंने एश्योरेंस दिया था टीएन सेशन को कि दोबारा नहीं होगा, आप चिंता मत कीजिए। और इनकी बढ़ती पावर्स को, मतलब जैसे इन्होंने इलेक्शन कमीशन को मजबूत बनाया ना, पॉलिटिशियन इतना डर गए थे कि पहले ना इलेक्शन कमीशन में एक सदस्य हुआ करता था, लेकिन इनकी पावर्स को रोकने के लिए ना दो और इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त कर दिए गए। यानी इलेक्शन कमीशन में पहले एक इलेक्शन कमिश्नर हुआ करता था, तो इलेक्शन कमीशन का दायरा इंक्रीज कर दिया कि अब इलेक्शन कमीशन में तीन इलेक्शन कमिश्नर होंगे एक के बजाय, ताकि इनके विंग्स को, इनके पावर को कतरा जा सके।
इन्होंने पहले देखो बूथ कैप्चरिंग बहुत हुआ करती थी। आप पुरानी फिल्में देखते हो ना, कैसे जो विलेन होता है वो बूथ को कैप्चर कर लेता है। लेकिन आप बताइए आज के समय में बूथ को कैप्चर करना पॉसिबल है? मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल है आज के समय में। सीआरपीएफ यानी पैरामिलिट्री फोर्सेस का इस्तेमाल होता है जिनकी लोकल कोई जानकारी नहीं होती। देखो अगर पुलिस की ड्यूटी होगी लोकल बूथ पे तो पुलिस को तो डर लगता है कि ये लोकल पॉलिटिशियन है, जीत गए तो कल को हमारी ट्रांसफर करवा देंगे, वो डरते हैं, वो सही इलेक्शन नहीं करवा सकते। लेकिन इनके समय में ना पैरामिलिट्री फोर्सेस का बहुत अच्छे से इस्तेमाल होने लगा फेयर एंड ट्रांसपेरेंट मैनर में इलेक्शन कंडक्ट करवाने के लिए। क्योंकि देखो पैरामिलिट्री फोर्सेस वाले लोग जैसे सीआरपीएफ के लोग तो बाहर के होते हैं, उनको लोकल पॉलिटिशियंस का कुछ नहीं पता होता। उनको जितना बता दो कि आपको किसी लोकल पॉलिटिशियन को अंदर नहीं आने देना है तो बस वो बाहर निकाल देते हैं। लोकल पुलिस वाले डरते हैं। तो ये तो मैंने आपको छोटे छोटे एग्जाम्पल्स दिए। इन्होंने एक बार ना बोला था कि I eat politicians for breakfast, मतलब ऐसी लाइन इन्होंने बोली थी कि मैं ब्रेकफास्ट में पॉलिटिशियंस को खाता हूं। मिडिल क्लास के बहुत ज़बरदस्त हीरो थे टी एन शेषन, क्योंकि करप्शन के खिलाफ इन्होंने जो लड़ाई लड़ी थी, मिडिल क्लास बहुत ज़्यादा हाईली इंस्पायर्ड थी इनसे। और इनको बाद में रमन मैग्सेसे अवार्ड भी मिला था पब्लिक सर्विस के लिए। तो इनका एग्जाम्पल आप दे सकते हो। अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल Advertisement संबंधित गाइडलाइंस के बारे में है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी जो कि डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंतर्गत आती है, इस अथॉरिटी ने ना Advertisement संबंधित नई गाइडलाइंस जारी की है जिनका नाम है guidelines for prevention of misleading advertisement and endorsement for misleading advertisement 2022। काफ़ी अच्छी गाइडलाइंस हैं। एक एक करके पहले हम इनको डिस्कस करते हैं, उसके बाद एनालाइज करेंगे। सबसे पहला पॉइंट इन गाइडलाइंस में देखो, वो एडवर्टाइजमेंट्स जिनका टारगेट बच्चे हैं, हालांकि कानून ये कहता है ये प्रोडक्ट्स डायरेक्टली बच्चों के द्वारा नहीं खरीदे जा सकते, उनके पेरेंट्स के द्वारा खरीदे जा सकते हैं, या फिर कानून ये कहता है हेल्थ वार्निंग जरूरी है इन प्रोडक्ट्स को बच्चों के लिए बेचने से पहले। तो ऐसी एडवर्टाइजमेंट्स में स्पोर्ट्स से संबंधित, म्यूजिक से संबंधित या फिर सिनेमा से संबंधित पर्सनैलिटी का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। मैं फिर से बोलता हूं, बहुत सारी ऐसी एडवर्टाइजमेंट्स होती हैं जो बच्चों को टारगेट करने वाली होती हैं, लेकिन कानून ये कहता है बच्चे डायरेक्टली उन प्रोडक्ट्स को नहीं परचेज कर सकते या फिर हेल्थ वार्निंग जरूरी है इन प्रोडक्ट्स को बेचते समय। तो देखो, ऐसे प्रोडक्ट्स की एडवर्टाइजमेंट्स में सिनेमा, म्यूजिक या फिर स्पोर्ट्स, इन फील्ड्स के जो सेलिब्रिटीज हैं ना, पर्सनैलिटीज हैं, उनका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। दूसरा पॉइंट, सरोगेट Advertisement पर रोक लगाती हैं ये गाइडलाइंस। सरोगेट Advertisement मतलब ये सारी एडवर्टाइजमेंट्स आपने देखी होंगी, man will be man,
Yeah, sure.
बताइए किस चीज़ की ये Advertisement है? इतनी सारी आपने man will be man advertisements देखी होंगी, कभी आपने नोटिस किया है किस चीज़ की ये Advertisement है? देखो, म्यूजिक सीडीज एक्चुअल में ना डायरेक्टली लीकर की Advertisement नहीं कर सकते, लीकर मैन्युफैक्चरर, शराब की Advertisement नहीं हो सकती। तो इंपीरियल ब्लू वाले ना बहुत चालाक हैं, ये म्यूजिक सीडीज की Advertisement कर रहे हैं, जबकि इनकी म्यूजिक सीडीज की कोई वैल्यू थी नहीं उस समय जब Advertisement आया करती थी। वो इनडायरेक्टली अपने लीकर की ही Advertisement कर रहे थे। तो इस चीज को कहा जाता है सरोगेट Advertisement. ये अलाउड नहीं है नई गाइडलाइंस में। उसके बाद नेक्स्ट है फ्री क्लेम Advertisement. बहुत बार देखो जो सेलर होते हैं ना, बड़े-बड़े दावे करते हैं ये पूरी तरह से फ्री है। जैसे खास करके क्रेडिट कार्ड वाले, एचडीएफसी बैंक वाले बोलेंगे ये क्रेडिट कार्ड जो है वो लाइफ टाइम पूरी तरह से फ्री है, लेकिन अंदर आप ओपन करोगे तो पैसे मांगना स्टार्ट हो जाएंगे, बोलेंगे कि अभी तो आपको पैसे देने पड़ेंगे, लेकिन एक साल में आप 5 लाख से ज्यादा खर्च करोगे ना तब फ्री है ये। इस प्रकार की कंडीशन लगा देते हैं जो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होती है। लेकिन फ्री फ्री बोल के आपको खींच तो लिया ना, ले तो वो आए अपनी वेबसाइट पर, आप ट्रांजैक्शन करने ही वाले थे फ्री के नाम पे, फाइनली इन्होंने बता दिया कि अभी फ्री नहीं है, कंडीशंस अप्लाइड हैं। तो ये फ्री क्लेम एडवर्टाइजमेंट्स उसी के द्वारा की जा सकती हैं जो चीज वास्तव में फ्री हो। Next, bait advertisement. Bait advertisement समझते हो? बहुत बार ना जैसे आपने ऐड देखी, एप्पल का मोबाइल कितने में, 5000 रुपए में, 60% डिस्काउंट। आप सोचते हो अरे भैया इतना सस्ता कैसे, आप क्लिक कर देते हो उस Advertisement पे। लेकिन ना जब आप क्लिक करोगे ना तो वहां पे मिलेगा कि अभी अनअवेलेबल, सोल्ड आउट, खत्म हो गए हैं, हम बेच रहे थे 5000 में लेकिन अभी खत्म हो गए हैं। एक्चुअली वो बेट था, जो Advertisement थी ना कि 60% डिस्काउंट और एप्पल का फोन सिर्फ 5000 में, वो एक बेट था, चारा था आपको लाने के लिए उस वेबसाइट पर। अब आप आ गए हो तो कुछ प्रोडक्ट्स आप और भी देखोगे, कुछ ना कुछ तो हो सकता है लेके चले जाओ। अब आए किसके चक्कर में थे आप? एप्पल का फोन 5000 रुपए के चक्कर में आए थे, लेकिन प्रोडक्ट आपने कुछ और परचेज कर लिया, एक बार वेबसाइट पर पहुंच गए तो इसको बोलते हैं बेट Advertisement, इस पर भी बैन है। नेक्स्ट पॉइंट है बार्स डिसेप्टिव Advertisement. अब कुछ देखो Advertisement ऐसी होती है जिसमें जरूरी इंफॉर्मेशन छुपा ली जाती है, आधा सच दिखाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आपको ना एक जहाज की कहानी सुनाता हूं, इंटरेस्टिंग है, सिर्फ एक मिनट की है, ध्यान से सुनिएगा। देखो एक बार ना एक जहाज यात्रा पर था, और ना उस पर वैसे तो काफी सेलर्स सवार थे, ए और बी दोनों के बीच में आपस में कंपटीशन रहता था, खास करके जो बी है ना वो काफी जेलस था ए से। एक दिन ना ए ने एक गलती कर दी, शराब पी ली। अब ना इन सभी सेलर्स को ना डायरी में रिपोर्ट लिखनी पड़ती थी कि जहाज में आज क्या क्या हुआ। तो जब ए ने शाम को काफी शराब पीना तो बी ने रिपोर्ट में लिख दिया डायरी में, आज ए ने खूब शराब पी। ए ने रिक्वेस्ट किया बी से कि भैया आज मैंने पहली बार पी है, पहली गलती की है, तो कम से कम पूरा सच तो बता दो ना कि आज ए ने पहली बार शराब पी, ताकि सीनियर्स को ये लगे कि ए की पहली गलती है, पहली बार इसने शराब पी है। बी ने मना कर दिया। बी ने कहा नहीं, मैंने जो लिखा है सच लिखा है, आज तुमने बहुत शराब पी है, मैंने वही लिखा है। तो अगले दिन ना अब ए को भी बी के बारे में लिखना था, मतलब ए को भी डेली रिपोर्ट तो फिल करनी होती है, डायरी में कुछ ना कुछ तो लिखना ही होता है। तो ए ने अगले दिन शाम को पता है डायरी में क्या लिखा? ए ने अगले दिन शाम को डायरी में लिख दिया, आज बी ने शराब नहीं पी। समझ गए? बी चिढ़ गया पूरी तरह से। बी बोला अरे भैया मैं शराब कभी नहीं पीता हूं, तुमने ये क्यों लिखा कि आज शराब नहीं पी? क्योंकि इससे संकेत ये जा रहा है कि वैसे मैं डेली पीता हूं लेकिन आज मैंने नहीं पी। तो ए बोला यार जैसे कल तुमने आधा सच बताया था, पहली बार पीने के बावजूद तुमने ये लिखा आज मैंने खूब पी, उसी प्रकार से मैंने भी सच बोला है, बेशक आधा सच बोला हो लेकिन सच तो है ये, आज तुमने नहीं पी, मैं क्यों बताऊं पहले तुमने कभी पी है क्या नहीं पी है। तो ये आधा सच जो होता है ना उसका इस्तेमाल किया जाता है एडवर्टाइजमेंट्स के लिए। जो बातें जैसे साइड इफेक्ट्स हैं, साइड इफेक्ट छुपा लिए जाएंगे, तो ऐसी एडवर्टाइजमेंट्स पर भी रोक लगाती हैं ये गाइडलाइंस। नेक्स्ट देखो, जो एडवर्टाइजमेंट्स इंडियन सिटीजन्स के लिए बैन है ना, मतलब इंडियन सिटीजन्स जो Advertisement इंडिया में नहीं कर सकते वो विदेश में रहने वाले इंडियन सिटीजन्स भी नहीं कर सकते। ऐसा नहीं कि विदेश में चले गए हो तो वहां पे जाके उन एडवर्टाइजमेंट्स को किया जा सकता है, नहीं। इसके अलावा देखो कुछ डिस्क्लेमर संबंधित गाइडलाइंस भी हैं, जैसे डिस्क्लेमर जो है सेम लैंग्वेज में होना चाहिए, फॉन्ट साइज उतना ही होना चाहिए जितना एड का फॉन्ट साइज है। और जो जल्दी जल्दी बोल देते हैं ना, mutual funds are subjected to market risk, read all claims carefully, कई बार आपने देखा होगा कि जल्दी जल्दी बोल देते हैं, कुछ समझ ही नहीं आता। तो इतना जल्दी जल्दी नहीं बोल सकते, क्लियर बोलना है Advertisement वालों को ताकि समझ में आए कम से कम कंज्यूमर्स को। और जो ओनर और प्रमोटर है ना कंपनी में, उनको भी अपने स्टेक्स डिस्क्लोज करने होंगे कि मेरी हिस्सेदारी इस कंपनी में इतनी है। इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात है ना इस पूरे एपिसोड में, पूरी गाइडलाइंस में, वो इंडोर्सर के बारे में है। इंडोर्सर मतलब जैसे ये विमल की ऐड करते हैं अजय देवगन, शाहरुख खान, अक्षय कुमार, ये इंडोर्सर हैं जो प्रोडक्ट को इंडोर्स करते हैं। इनको ना कोई भी प्रोडक्ट की Advertisement करने से पहले ड्यू डिलीजेंस बरतनी होगी कि Advertisement में जो लोग क्लेम किए जा रहे हैं वो सही हैं या गलत हैं, आपने भी वो प्रोडक्ट यूज किया हो, जो आप बोल रहे हो वो सही है, ये सब ड्यू डिलीजेंस इंडोर्सर को बरतनी होगी। ये अच्छी चीज है।
अब जो अथॉरिटी है ना, कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी, वो देखो 10 लाख का फाइन लगा सकती है मैन्युफैक्चरर, एडवर्टाइज, एडवर्टाइजर और इंडोर्सर के ऊपर अलग, अगर वो कोई मिसलीडिंग Advertisement में पार्टिसिपेट करते हैं और दोबारा से गलती की जाती है तो 50 लाख तक का फाइन लगाया जा सकता है। अथॉरिटी इंडोर्सर को ना एक साल के लिए रोक भी सकती है Advertisement करने से। ये अच्छी चीज़ है। मान लीजिए अजय देवगन ने कोई ऐसी Advertisement कर दी जो मिसलीडिंग है, तो अथॉरिटी बोल सकती है कि अजय देवगन आने वाले एक साल में कोई Advertisement नहीं कर सकते, रोक लगा दिया। अगर फिर से अजय देवगन करते हैं तो उन पर ये 3 साल तक रोक लगाई जा सकती है। अब देखो इस एस्पेक्ट पर थोड़ा ज़्यादा डिटेल से डिस्कशन किया जाता है आर्टिकल में। जैसे ना जो इंडोर्सर होते हैं, जो सेलिब्रिटीज़ विराट कोहली, अक्षय कुमार, इनसे Advertisement करवाते क्यों हैं? बहुत सारे रीजंस हैं। एक तो ज़्यादा अच्छे से ये कम्युनिकेट कर पाते हैं, ऑब्जेक्टिव क्या है प्रोडक्ट का, ब्रांड वैल्यू होती है इनकी और इन पर लोग ट्रस्ट करते हैं, क्रेडिबिलिटी होती है, तो ज़्यादा प्रोडक्ट्स बिकते हैं। बट कई बार ऐसा भी होता है कि प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट के बारे में बोलने के लिए कोई ज़्यादा कुछ होता नहीं है, तो बस सेलिब्रिटी को आगे कर दो, सेम बात वही रिपीट कर देगा ताकि उसकी फेस वैल्यू पर प्रोडक्ट बिक जाए। ये लेजी मार्केटिंग है। अब देखो Advertisement अगर मिसलीडिंग है तो इसके लिए इंडोर्सर को जिम्मेदार ठहराना सही है या गलत है? इंडोर्सर यानी ये सेलिब्रिटीज तो सर्विस प्रोवाइडर हैं, तो क्या इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करना जरूरी है? क्योंकि देखो इनको ना प्रोडक्ट की टेक्निकल नॉलेज तो होगी नहीं। जैसे मान लीजिए बोर्नवीटा की एड है, तो आपको लगता है कि ये जो सेलिब्रिटीज हैं वो बोर्नवीटा के बारे में पहले तफ्तीश करते होंगे कि हाँ ये अच्छे से काम करता है या नहीं करता है? नहीं, टेक्निकल नॉलेज इनको नहीं होती, सीधा इनके लिए पैसा मैटर करता है, पैसा कितना मिलेगा वो Advertisement कर देते हैं। लेकिन अब गाइडलाइंस में बोला गया है कि वो ड्यू डिलीजेंस बरतेंगे। ड्यू डिलीजेंस बरतने का मतलब क्या है? पहले प्रोडक्ट्स को वेरीफाई करेंगे। अब देखो या तो इनकी टीम होगी जो प्रोडक्ट्स को वेरीफाई करेंगी, या फिर ये ए एस सी आई के पास जाएंगे। ए एस सी आई मतलब advertisement standard council of India, ताकि कंपनी की जो रिपोर्ट्स है प्रोडक्ट के बारे में उसे वेरीफाई करवाया जा सके। लेकिन दिक्कत पता क्या है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो दावे करते हैं ना वो ग्रे जोन में होते हैं। ग्रे जोन में मतलब इसको खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं, ये सीमेंट मजबूत है। अब कैसे टेस्ट करेंगे सारा मन, बहुत सारे ऐसे दावे ना ग्रे जोन में होते हैं, उनको आसानी से टेस्ट नहीं किया जा सकता। वैसे देखो पहले कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में ना एक प्रोविजन हुआ करता था, इवन इंडोर्सर के, इंडोर्सर को यानी सेलिब्रिटीज जो Advertisement करते हैं ना उनके लिए भी सजा का प्रावधान था। हालांकि ये बहुत स्ट्रिक्ट था, अब फाइन का प्रावधान किया गया है 10 लाख और दोबारा गलती करने पे 50 लाख। ये फाइन वैसे कुछ भी नहीं है। ये जो विराट कोहली जैसे लोग हैं एक एक Advertisement के लिए जैसे 5 सीआर लेते हैं एक साल का, 10 लाख का फाइन इनके लिए क्या मायने रखता है। लेकिन बात यह है, ये जो प्रोविजन है ना कि उनको एक साल तक Advertisement करने से रोका जा सकता है, ये बहुत बड़ी चीज है। अब विराट कोहली एक साल तक Advertisement नहीं करेंगे तो उनको 150 करोड़ का, 200 करोड़ का नुकसान हो जाएगा। ये एक बड़ी चीज है और उनकी क्रेडिबिलिटी को भी बहुत ठेस पहुंचेगी, ट्रस्ट लोगों का खत्म हो जाएगा कि उन्होंने मिसलीडिंग Advertisement की है, तो ये एक डेटरेंस का काम करेगा। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल रूपी की डॉलर के मुकाबले में घटती वैल्यू से संबंधित है। आप GS Paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, अभी इंडियन रूपी की जो वैल्यू है ना डॉलर के मुकाबले में ऑल टाइम लो पर है। कितनी? 79 रुपीस। वेडनेसडे को रूपी डॉलर के मुकाबले में 79.05 पर बंद हुआ। कई सारे एनालिस्ट ये बोल रहे हैं कि रूपी की वैल्यू जो है वो डॉलर के मुकाबले में और ज़्यादा कम होगी और जल्द ही 80 को पार कर जाएगा रूपी डॉलर के मुकाबले में। आईएमएफ का यह भी अनुमान है कि फाइनेंशियल ईयर 2029 आते आते रूपी की जो वैल्यू है डॉलर के मुकाबले में 94 हो जाएगी। देखो, इस साल ना रूपी की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में 6% कम हो गई है जनवरी 2022 के बाद से ही। और फॉरेक्स रिजर्व जो हमारा एक समय में 642 बिलियन डॉलर्स पहुंच गया था, अब 600 से 600 बिलियन डॉलर से कम पर आ गया है। क्यों? उसका रीजन देखो ये है, जैसे फॉरेक्स रिजर्व में दूसरी करेंसीज भी होती हैं, फॉर एग्जांपल यूरो, येन, उनकी वैल्यू भी डेप्रिशिएट हुई है डॉलर के मुकाबले में, तो उनकी वैल्यू कम हुई है डॉलर के मुकाबले में और फाइनल कैलकुलेशन हो रही है डॉलर में, तो निश्चित तौर पर फिर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कम होगा ही। यानी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारा सितंबर से लेकर अभी तक 50 बिलियन डॉलर से ज़्यादा कम हो गया है। आरबीआई ने काफ़ी स्टेप्स लिए तो हैं रुपए की घटती वैल्यू को रोकने के लिए, लेकिन देखो आपने देखा हो तो आज़ादी के बाद से ही कुछ आ, कुछ टाइम्स तो सरकार ने जानबूझ के रुपए की वैल्यू को डॉलर के मुकाबले में डेप्रिशिएट किया, डीवैल्यूएट किया, लेकिन ओवरऑल सिनेरियो देखें ना तो रुपी जो है वो डॉलर के मुकाबले में कमजोर होता जा रहा है आज़ादी के बाद से ही। और आरबीआई का ऑब्जेक्टिव ये है कि रुपी की, की वैल्यू जो है ना डॉलर के मुकाबले में नेचुरल होनी चाहिए। नेचुरल मतलब जितने पे जाता है जाने दो, कोई दिक्कत नहीं है। बस आरबीआई ये चाहता है कि जल्दी जल्दी वैल्यू ना घटे या फिर बढ़े, वोलेटाइल नहीं होनी चाहिए रुपी की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में, धीरे धीरे करके कम हो तो कोई दिक्कत नहीं है। जो भी नेचुरल वैल्यू है रुपी की डॉलर के मुकाबले में वो आ जाए, इतना आरबीआई चाहती है। अब देखो दो तीन चीजें मैं आपको बताता हूं, कंसेप्ट्स आपके क्लियर हो जाएंगे।
देखो, किसी भी चीज की जो वैल्यू है ना वो डिमांड एंड सप्लाई पर डिपेंड करती है। मानते हो इस चीज को? अगर किसी चीज की डिमांड ज्यादा है तो वैल्यू ज्यादा होगी, सप्लाई ज्यादा है तो वैल्यू कम होगी। समझ रहे हो? तो करेंसी के साथ भी ऐसा ही है। मान लीजिए डॉलर की डिमांड हमारे देश में ज्यादा है तो डॉलर की वैल्यू मजबूत होगी। मान लीजिए डॉलर की सप्लाई ज्यादा है हमारे देश में, डिमांड ज्यादा नहीं है, सप्लाई ज्यादा है। सप्लाई ज्यादा से मतलब ये है कि अच्छी खासी मात्रा में इन्वेस्टमेंट आ रही है, एफडीआई एफडीआई आ रही है, तो अच्छे खासे अमाउंट में डॉलर आ रहा है, डॉलर की कोई दिक्कत नहीं है, सप्लाई ज्यादा है, तो फिर डॉलर की जो वैल्यू है ना रुपी के मुकाबले में कमजोर होगी। सीधी सी चीज है ना। जैसे गोल्ड है, डायमंड है। अब देखो घर घर में गली गली में ऐसे ही डायमंड बिखरा रहेगा तो डायमंड और गोल्ड की वैल्यू इतनी ज्यादा थोड़ी ना होगी। स्कैर्सिटी में है, लिमिटेड है गोल्ड डायमंड, डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तभी तो इनकी वैल्यू ज्यादा है ना। अब देखो, मान लीजिए, थोड़ा और मैं आपको डिटेल से बताता हूं। मान लीजिए हमारे देश में ऑयल हम इंपोर्ट कर रहे हैं। अब ऑयल दूसरे देशों से इंपोर्ट करते हैं तो डॉलर में इंपोर्ट करना पड़ता है। मान लीजिए ऑयल के दाम बढ़ गए हैं तो मतलब ज़्यादा डॉलर इस्तेमाल होगा ऑयल को परचेज करने के लिए। ज़्यादा डॉलर इस्तेमाल होगा तो मतलब हमारे देश में डॉलर की कमी हो जाएगी, डॉलर की डिमांड बढ़ जाएगी। डॉलर की डिमांड बढ़ेगी तो फिर डॉलर ज़्यादा मजबूत होगा रुपी के मुकाबले में। तो ये एक फैक्टर है जो असर डालता है रुपी की वैल्यू क्या होगी डॉलर के मुकाबले में, कि आप ऑयल परचेज कितना कर रहे हो। इन्वेस्टमेंट देख लीजिए, मान लीजिए इंडिया में इन्वेस्टमेंट ज़्यादा आती है, एफडीआई और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट ज़्यादा आती है, तो फिर क्या होगा? डॉलर में पैसा हमारे देश में आ रहा है इन्वेस्टमेंट की फॉर्म में, डॉलर है अच्छी खासी मात्रा में, कोई दिक्कत नहीं है, डिमांड ज़्यादा नहीं है, सप्लाई अच्छी है, तो डॉलर की वैल्यू कम होगी, मतलब कमजोर होगी रुपी के मुकाबले में। लेकिन मान लीजिए जो foreign investment, foreign capital already India में इन्वेस्टेड है, बट अब वो देश को छोड़ के जा रहा है, यानी डॉलर ऑलरेडी जो इन्वेस्टेड था, ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट थी, वो वापस जा रही है, यानी डॉलर वापस जा रहा है, वापस जा रहा है, इसका मतलब हमारे देश में फिर डॉलर की कमी हो जाएगी। कमी हो जाएगी इसका मतलब डॉलर कम है, डिमांड ज़्यादा है। तो ऐसी सिचुएशन में डॉलर मजबूत होगा रुपी के मुकाबले में, रुपी की वैल्यू कम होगी डॉलर के मुकाबले में, और वही अब हो रहा है। अब क्या हो रहा है, यूएस फेडरल रिजर्व ने ना इंटरेस्ट रेट्स को इंक्रीज कर दिया। अब देखो, फॉरेन इन्वेस्टमेंट यूएस की जो इंडिया में थी, उनको लग रहा था कि इंडिया से ज्यादा रिटर्न्स मिल जाएंगे, बट अब चूंकि यूएस के फेडरल रिजर्व ने इंटरेस्ट रेट्स को इंक्रीज कर दिया, यानी वहां पे अब लोन देके भी अच्छा खासा पैसा कमाया जा सकता है, तो जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंडिया में थी वो वापस चली गई यूएस में, क्योंकि उन्हें लगा इंटरेस्ट रेट वहां पे बढ़ गई हैं तो वहां पे भी लेंडिंग से अच्छे रिटर्न्स कमाए जा सकते हैं, तो इंडिया छोड़ो हम वापस अपने देश में ही चलते हैं। तो होगा क्या इससे, इंडिया से फॉरेन इन्वेस्टमेंट चली गई, इंडिया से डॉलर चला गया, यानी डॉलर की कमी हो गई, कमी हो गई तो फिर सीधी सी बात Rupee की वैल्यू कमजोर हो जाएगी, डॉलर मजबूत होगा। जिस चीज की डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम है वो चीज मजबूत होती है। ये एक रीजन है जिसकी वजह से अब यूरो जो डॉलर की वैल्यू है वो इंक्रीज हो रही है रुपी के मुकाबले में। अब इसका ना एक और चीज से नाता है, वो भी आप यहीं से समझ लीजिए। पिछले कई दशकों में जो रुपी कमजोर हुआ है ना डॉलर के मुकाबले में, उसका एक मेजर रीजन ये भी है, इंडिया में इन्फ्लेशन ज्यादा रहती है। हायर इन्फ्लेशन का होना, इसका मतलब यह है आरबीआई जो है रुपी को ज्यादा फास्ट रेट पर क्रिएट कर रहा है as comparison to US Federal Reserve dollar को क्रिएट कर रहा है। समझ रहे हो, मतलब आरबीआई ज्यादा फास्ट तरीके से रुपी को क्रिएट कर रहा है। कंपैरिजन अगर हम करें कि यूएस फेडरल रिजर्व कितनी रेट से कितना फास्ट डॉलर को क्रिएट कर रहा है, तो आरबीआई जब ज्यादा फास्ट ढंग से रुपी को क्रिएट कर रहा है मतलब रुपी ज्यादा, जो चीज ज्यादा होती है उसकी सप्लाई ज्यादा, सप्लाई ज्यादा मतलब डिमांड कम, डिमांड कम मतलब वैल्यू कम, वैल्यू कम, यही तो हम डिस्कस कर रहे हैं कि रुपी की वैल्यू क्यों कम है डॉलर के मुकाबले में। इसके बाद जाते जाते दो तीन और भी पॉइंट्स राइटर के द्वारा बताए जाते हैं, जैसे 2013 में ना रुपी एकदम से 15% गिर गया था डॉलर के मुकाबले में तीन महीनों के अंदर अंदर, क्योंकि यूएस के जो इन्वेस्टर्स थे ना वो अपना कैपिटल वापस ले गए थे यूएस में, क्योंकि यूएस के फेडरल रिजर्व ने यह अनाउंस किया था कि वो अपने बॉन्ड परचेज प्रोग्राम को छोटा करेंगे। इससे होता क्या, छोटा करते तो वहां पे इंटरेस्ट रेट्स हाई होती, इंटरेस्ट रेट्स हाई होती तो इसका मतलब इन्वेस्टर्स को वहीं पे अच्छे रिटर्न मिल जाते, तो फिर इंडिया में इन्वेस्ट करके वो क्या करेंगे, तो वो अपनी कैपिटल वापस ले गए। कैपिटल वापस ले गए मतलब डॉलर वापस ले गए, वापस ले गए मतलब वही सेम चीज जो बार बार रिपीट कर रहा हूं, डॉलर कम डिमांड ज्यादा, डॉलर मजबूत होगा रुपी के मुकाबले में। रुपी गिर गया पंद्रह परसेंट तीन महीनों के अंदर अंदर। अब करंट अकाउंट डेफिसिट का कंसेप्ट भी आपने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो सिंपल भाषा में बोलूं, जितनी वैल्यू का हम इंपोर्ट करते हैं उसका डिफरेंस जितनी वैल्यू का हम एक्सपोर्ट करते हैं, ये करंट अकाउंट के कंपोनेंट्स हैं, विजिबल कंपोनेंट्स और इनविजिबल कंपोनेंट्स। विजिबल कंपोनेंट्स मतलब गुड्स, कोई सामान हमने इंपोर्ट किया एक्सपोर्ट किया वो तो दिखता है ना। इनविजिबल कंपोनेंट्स जैसे रेमिटेंस भेजी, कोई इंडिया से गया है गल्फ में काम करने के लिए, उसने वापस रेमिटेंस भेजी, डोनेशन भेजा या फिर गिफ्ट दिया अपने परिवार वालों को, या फिर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं हम दूसरे देशों में, तो ये है इनविजिबल कंपोनेंट।
तो ओवरऑल जो हमारा करंट अकाउंट है ना वो डेफिसिट में रहता है, यानी हम एक्सपोर्ट कम करते हैं, इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं। जैसे तेल है, इतना सारा तो हम तेल ही इंपोर्ट कर लेते हैं। रेमिटेंस माना अच्छी खासी मात्रा में आता है, लेकिन तेल इतना ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं ना, उससे सारा चीज़ें खराब हो जाती हैं। ओवरऑल हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट तीन पॉइंट तीन परसेंट ऑफ जीडीपी पर है, ये पिछले दस साल के हाई पर है। तो अब देखो करंट अकाउंट डेफिसिट रहेगा मतलब हम एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं, इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं मतलब हमें ज़्यादा डॉलर की आवश्यकता है, ज़्यादा डॉलर की आवश्यकता मतलब डॉलर की डिमांड ज़्यादा, डॉलर की डिमांड ज़्यादा मतलब बताइए, अब अब की बार आप बोलिए, थक गया मैं सेम चीज़ बार बार बोल के। डॉलर की डिमांड ज़्यादा मतलब डॉलर मजबूत रुपी के मुकाबले में। तो ये फैक्टर्स हैं, अगर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ लेती है कि डॉलर क्यों मजबूत हो रहा है रुपी के मुकाबले में और क्यों ऐसा कहा जा रहा है कि दो हज़ार उनतीस आते आते इसकी वैल्यू 94 हो जाएगी रुपी की वैल्यू डॉलर के मुकाबले में, तो ये सारे फैक्टर्स आप बता दीजिएगा। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। आज दो ही इशू हमने डिस्कस किए डिटेल से। फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.